Hello guys, good evening, welcome back to my channel. <clears throat> अभी मैं आई हूँ कराटे क्लासेस से, हाथ मुंह धो लिया है तो मैं चबा रही हूँ चना। <laughs> यहाँ पे मैं बॉईल कर रही हूँ हार्दिक के लिए दूध और साथ में उसको आज क्रीम बन देंगे। उसको बहुत खाने का मन था तो आते हुए लेके आई थी, तो उसके लिए मैं कटोरी वगैरह धो रही हूँ। और यहाँ पे पम्पकिन है और लीफी वेजिटेबल है। अभी सोच रही हूँ शाम के खाने में, मतलब रात के खाने में पम्पकिन बनाऊँ। और ये हार्दिक के लिए मैंने धो के रखा था ड्राई फ्रूट्स, शाम में धो के रखा था बट टाइम ही नहीं मिला खिलाने के लिए, कराटे चली गई तो भूल गई। और ये मैं क्रीम बन लेके आई थी तो ठंडा था, अभी जैसे ठंडे का टाइम है तो मैं सोची हूँ थोड़ा सा गरम करके दूँ तो अच्छा रहेगा। हार्दिक के लिए ऐसे कुछ भी सी जाए जो ठंडा रहता है बाहर से तो मैं उसको गरम करके ही देती हूँ। और यहाँ पे मैं हाँ हार्दिक के लिए दूध बॉईल कर ली, ऑलमोस्ट बॉईल हो गया है। और उसका दूध और बन ब्रेड क्रीम बन मैं उसको दे रही हूँ। और कराटे से आया है तो थोड़ा सा वहाँ पे मेहनत लगती है तो थोड़ी उसको भूख भी लगी है, फटाफट से खाने के लिए आ गया है। और उसका फेवरेट है, पता नहीं उसको ब्रेड बहुत अच्छा लगता है खाने में। और यहाँ पे पानी भी मैंने फिल कर लिया है हार्दिक के और मेरे बोतल में। और ये मैंने चना भुना था आज, उतनी अच्छी तरीके से भुना नहीं बट खाने में बुरे भी नहीं है। तो चलिए पहले थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, बाकी काम बाद में करते हैं। मुझे भी थकान हो चुकी है। अभी पानी पीने के बाद मैं भी थोड़े से चना खा रही हूँ। जैसे कि पता आप लोग मैं थोड़ी सी डाइटिंग पे हूँ, उल उल जुलूल को <coughs> कुछ भी नहीं खा रही हूँ, एकदम से हल्दी हल्दी खा रही हूँ। और फ्रिज में दिखाती हूँ अभी रात में क्या बनना है। फ्रिज में है थोड़ा सा चिकन, कल अभी लाए थे, वो रखा है। और सोची हूँ एक पम्पकिन को मैंने दिन में ही काट के रखा था, वो पम्पकिन बनाऊंगी अभी। एक हाँ इस रूम में लाइट की थोड़ी सी आ, मतलब बेडरूम है, आ, थोड़ा सा ड्रीम लाइट टाइप का लाइट जला के रखा है। आ, बहुत एकदम से ब्राइटनेस पे जाने का मन नहीं करता, यही पे वीडियो बना रही हूँ। थोड़ा सा अंधेरा अंधेरा लग सकता है वीडियो क्लिप। तो गाइज शाम के स्नैक्स का थोड़ा बहुत कुछ हो गया है, देखा ही हो आप लोगों ने। मैंने चना खाया भुना हुआ, खुद ही भुना था मैंने। <coughs> बट उतना प्रॉपर नहीं हो पाया जैसे वीडियो में दिखाते हैं। बाकी वीडियो में जो दिखाते हैं वो FAKE है, सही है, ऐसा समझ में नहीं आता। अब देख लो मैंने भुना हुआ चना बनाया था। सेम उन लोगों के प्रोसेस से ही बनाई हूँ और उन लोगों ने जैसे बोला था कि <clears throat> बड़ा वाला चना लेना है तो मेरा चना भी बड़ा वाला ही था। बट सेम प्रोसेस से एकदम से नमक ना फुल हीट पे रख के नमक पे बनाया था। कोई कोई बालू पे भी बनाता है, बट यहाँ पे बालू तो नहीं है, रेत पे मतलब। तो मैंने नमक पे बनाया था, उन लोगों ने भी नमक पे ही बनाया था, <coughs> नमक के साथ ही बनाया था। बट उन लोगों का मतलब इतना अच्छा बना, फूला हुआ बना। बट कढ़ाई हाँ कढ़ाई में तो उन लोगों का भी बहुत ज़्यादा नहीं फूल रहा था, बट जब उतारी, जब कटोरी में रखा तब फूला हुआ था। FAKE है या सही है समझ में नहीं आता, बट खाने में अच्छा था। <coughs> और अच्छा था मतलब हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं था, थोड़ा सा वो मैंने बनाया ना थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा मतलब कड़क कड़क लगा, बीच बीच में थोड़े से सॉफ्ट थे, कड़क थे, बट अभी भी ये बहुत लाते हैं क्योंकि ये भुना हुआ चिकपीस बना भुना हुआ चना आप लोग अगर खाओ ना तो डाइटिंग वगैरह में खाओ तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है और थोड़े से खाने से भी पेट बहुत ही भरा भरा लगता है लगता है। अभी देखा ही होगा हार्दिक ने वो सब खाया और मैंने <coughs> दो दो मुट्ठी खा ली थी भुना हुआ, मैंने खुद भुना हुआ चना, तो अभी पेट एकदम फुल फुल लग रहा है। बाकी वही समझ में नहीं आता, मेरा वाला उतना फूला नहीं, बल्कि हालांकि सेम प्रोसेस से बनाया है, पता नहीं ये सब FAKE होता है सही होता है क्या होता है पता <coughs> नहीं, या वीडियो में दिखाने के लिए या उन लोगों का भी नहीं फूलता है, मुझे तो नहीं लगता कि <coughs> फूला है। एक जन का फूला हुआ दिखा, बट दूसरे वीडियो में <laughs> दूसरे जन का फूला हुआ नहीं दिखा, बट कटोरी में फूला हुआ ही दिखा मुझे, बाकी पता नहीं। आज का वीडियो मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था दिन में कि मैं वीडियो बनाऊंगी, मन ही नहीं किया बनाने का। अभी सोचा आज का दिन क्यों खाली जाए, थोड़ा सा शूट आप करके आप लोगों के लिए डाल देते हैं। तो चलिए कल मिलते हैं और एक वीडियो के साथ। आज का वीडियो ही पे ख़त्म करते हैं। बाय बाय गाइस। और बहुत दिनों से आप लोगों से बातें भी नहीं हुई थी, थोड़ा सा बातें कर लो तो अच्छा लगता है, कुछ भी शेयर करो तो मज़ा आता है। तो चलिए बाय बाय।